सुनीता अपनी बहू पायल के साथ रहती है और उनके घर में बारह घंटों तक काम करने के लिए काम वाली उर्मिला आया करती है। फिर एक दिन, अरे पायल बहू, उर्मिला से कह दे कि मुझे वो कच्चे वेफर्स लाके दे, बड़ी भूख लगी है मुझे। अरे माँ जी, उर्मिला अभी तक आई नहीं है। क्या कहा? वो अभी तक नहीं आई? अरे फोन कर उसे। अरे किया मैंने माँ जी, लेकिन वो फोन ही नहीं उठा रही। ये लो, अब तो उसका फोन भी स्विच ऑफ बता रहा है। ये उर्मिला भी ना, सच में आज तो हद हो गई, पूरे एक घंटा लेट हो चुकी है ये। पिछले कुछ दिनों से तो वो बस लेट पे लेट होती जा रही है। आने दो उसे, आज तो मैं उसकी अच्छे से खबर लेती हूँ। वही तो, अगर आज मुझे लेट हो गया तो बॉस तो मुझे छोड़ेगा ही नहीं और आज भी मुझे ऑफिस से आते हुए लेट हो जाएगा। और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ उर्मिला के कारण ही हो रहा है। फिर दस मिनट बाद उर्मिला वहां पर आ जाती है और दोनों सास बहू उसे खूब डांटते हैं। माफ कर दीजिए दीदी, वो आज रास्ते में बहुत भीड़ थी ना, और साथ ही मेरा फोन भी बंद पड़ गया था। जल्दी जल्दी में मैं चार्जिंग करना ही भूल गई। देखो उर्मिला, आज मैं तुम्हें आखिरी चेतावनी दे रही हूँ, कल से प्लीज टाइम पे आया करो। आज तो ईशु की छुट्टी है, इसीलिए कोई बात नहीं, वरना उसके स्कूल जाने की तैयारी भी मुझे ही करनी पड़ती। ठीक है दीदी, आप बेफिक्र रहिए, मैं कल से टाइम पे आ जाएगी। अरे बोल बच्चन मत बन, और तुझे आने में देरी होती है तो कल से घर से जल्दी निकला करना तू, तो यहाँ पर भी तो टाइम से पहुंच जाएगी। फिर तो तुझे और हमें परेशानी की कोई बात नहीं होगी। ठीक है आंटी जी, मैं कल से वही करेगी, जल्दी निकलेगी घर से। फिर उर्मिला अपने कामों में लग जाती है और अगले दिन, चलिए माँ जी, मैं ऑफिस के लिए निकल रही हूँ। उर्मिला, माँ जी का ध्यान रखना, और हाँ, ईशु को आज हाफ डे है तो वो जल्दी आ जाएगी, तो उसके आने के बाद उसे खाना खिलाकर सुला देना। ठीक है दीदी, मैं कर देगी। अच्छा दीदी रुकिए ना। क्या हो गया उर्मिला? अरे ऐसे किसी जाते हुए व्यक्ति को रोका नहीं करते। चल अब टोक लगा ही दी है तो बोल दे, क्या बोलना है तुझे उसको। हाँ उर्मिला, जल्दी बोल दे, क्योंकि मुझे आज कैसे भी करके दस बजे की लोकल ट्रेन पकड़नी है, वरना आज भी मैं ऑफिस लेट हो जाऊंगी। अच्छा ठीक है दीदी, वो मुझे दो हजार रुपये चाहिए थे। आप चाहो तो मेरी चालू महीने की तनख्वाह में से काट देना, लेकिन प्लीज मुझे दे दो ना दीदी। क्या दो हजार? अरे क्या बात कर रही है तू, तुझे पिछले हफ्ते ही तो हमने तेरी तनख्वाह दी थी और अब तो फिर से पैसे मांग रही है। सब ठीक तो है ना? हाँ आंटी जी, सब ठीक है, पर मुझे वो पैसे किसी आदमी को देने हैं जो मैंने उससे उधार लिए थे और अब वो मेरा सिर बहुत खा रहा है। प्लीज दीदी, अगर आपके पास होंगे तो दे दो ना। ठीक है उर्मिला, ये लो पैसे, आज तो मैं तुम्हें दे रही हूँ, लेकिन आइंदा से मुझसे ऐसे किसी भी दिन पैसे मत मांगना। मेरी भी तनख्वाह होने के बाद ही मैं तुम्हें पैसे दे सकती हूँ, तो ऐसे बीच महीने में मैं तुम्हें पैसे बार बार कैसे दे सकती हूँ? हाँ दीदी, मैं आपकी बात समझ गई। इन पैसों के लिए धन्यवाद और ऐसे बीच में ही पैसे मांगने के लिए मैं आपसे माफी चाहती है दीदी। अरे कोई बात नहीं उर्मिला, तुम माफी मत मांगो, बस आइंदा से ध्यान में रखना, ठीक है ना? चलो बाय बाय माँ जी। फिर पायल ऑफिस के लिए निकल जाती है और शाम होने पर, मम्मा मम्मा मैं खेलने जाऊं? मेरा होमवर्क भी हो गया है। ओके बेटा, लेकिन ज्यादा दूर मत जाना और टाइम पे घर आ जाना। ओके मम्मा। फिर इशिता वहां से चली जाती है। अरे पायल बहू, सुबह उर्मिला का बर्ताव काफी अजीब सा लग रहा था ना? तुझे याद है उसने एक दिन हमसे कहा था कि उसे किसी से भी उधार लेना बिल्कुल नहीं पसंद। हाँ माँ जी, याद है मुझे। और अब देख, आज वो क्या कह रही थी कि उसने किसी से पैसे लिए हैं उधार, जो उसको लौटाने के लिए वो हमसे पैसे ले रही है। इसका मतलब वो हमसे झूठ बोल रही थी। छोड़ो ना माँ जी, हमें क्या करना है, वो उसकी निजी जिंदगी है। हमें पैसे आज भी देने थे और कल भी देने थे, लेकिन अब मैंने उसे मना कर दिया है, तो वो आइंदा से ऐसे बीच महीने में हमसे पैसे कभी नहीं मांगेगी। हाँ बहू, ये तूने एकदम सही किया। फिर एक दिन, अरे उर्मिला, तेरे हाथ में ये चोट कैसे लग गई और तू ऐसे लंगड़ लंगड़ कर क्यों चल रही है? हे भगवान, तुम्हें तो कितनी गहरी चोट आई है उर्मिला, और तुम इस हालत में काम पर आई हो, आराम कर लेती ना घर पे। वो क्या हुआ ना दीदी, मैं मार्केट में चल रही थी और एक बड़े से पत्थर को टकरा कर धड़ाम करके गिर गई। <laughs> क्या? अरे इतना सब होने के बाद भी तू दांत दिखाकर हंसती जा रही है। <laughs> अरे डॉक्टर को दिखा के ही आ रही हूँ आंटी, आप फिक्र मत करो। उन्होंने कहा है कि घर पर बैठकर आराम करो, पर घर पे बैठकर तो मैं और ज्यादा बीमार हो जाएगी, इसीलिए मैं काम करने आई हूँ। लेकिन उर्मिला। अरे कोई बात नहीं दीदी, मैं कर लेगी। अगर मेरे को कोई दिक्कत नहीं है तो आप मेरे लिए इतनी परेशान क्यों हो रही हो? फिर भी उर्मिला, तुम आज ज्यादा काम मत करो। एक काम करो, आज तुम आधा दिन की छुट्टी ले लो और आधे दिन में जितना काम होता है उतना ही करके चली जाना, ठीक है ना? ठीक है दीदी, जैसा आप कहो। फिर उर्मिला छह घंटे ही काम करती है और उसके बाद वो वापस चली जाती है। फिर रात में खाने के समय पायल और सुनीता ये सारी बातें पायल के पति अरविंद को बताती है। अरे तो फिर आप दोनों ने उसे घर क्यों नहीं भेजा? ऐसी हालात में उसे आधा दिन भी काम नहीं करना चाहिए था। नहीं अरविंद, हमने उर्मिला को घर जाने के लिए कहा था, लेकिन वो हमारी बात मान ही नहीं रही थी, इसीलिए मैंने उससे कहा कि ज्यादा काम मत करो और आधे दिन में ही वापस चले जाना और घर जाकर आराम करो। अच्छा, लेकिन मानना पड़ेगा, इतनी मुश्किल होने के बाद भी वो काम करने आ गई। कभी-कभी वो लड़की नाटक तो करती है, लेकिन मन की बहुत अच्छी है। आपका तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आता माँ जी। हर किसी के लिए आप कभी-कभी अच्छी बातें करती हो तो कभी-कभी कितनी बुरी बातें करती हो। हमारे यहाँ पे ऐसे लोगों को डबल ढोलकी कहते हैं। क्या? इसका मतलब तू मुझे डबल ढोलकी कह रही है? तेरी इतनी हिम्मत बहू। देख अरविंद बेटा, तेरी बीवी मुझसे किस तरीके से बात कर रही है। <laughs> अरे माफ कर दीजिए माँ जी, मैं तो मजाक कर रही थी। फिर एक रोज त्योहार के दिन उर्मिला अपने घर से मिठाई बना कर लाती है। हम्म, क्या स्वादिष्ट मिठाई बनाई है, वाह, मुझे तो मेरे मायके की याद आ गई। शुक्रिया उर्मिला, मिठाई तो तुमने बहुत ही मस्त बनाई है। अरे दीदी, इसमें शुक्रिया कहने वाली क्या बात है, लीजिए और पूरा खत्म कीजिए। वाकई में उर्मिला बहुत ही कमाल की बनाई है मिठाई, लेकिन तुझे ये मिठाई लाने की क्या जरूरत थी? अरे इसके खुशबू से ही पता चल रहा है कि ये तूने शुद्ध देसी घी में बनाई हुई है। खामखा इतने पैसे क्यों खर्च किए तूने? अरे क्या आंटी जी आप भी, ऐसे बोल के आप मेरे को पराया महसूस करा रही हो। जब आपके घर पे कुछ अच्छा बनता है तो आप भी तो मुझे देती हो ना। वैसे ही आज मेरी चिंकी का मन किया और त्योहार का पावन पर्व भी था, इसीलिए मैंने यह मिठाई बनाई। लेकिन उर्मिला, तुम्हारी चोट तो अभी तक पूरी तरह से ठीक भी नहीं हुई है और उसके बाद भी तुम इतना सारा काम कर रही हो। सच में तुम्हें देखकर तो मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है। अरे ऐसा कुछ भी नहीं है दीदी, मैं तो बस अपनी जिम्मेदारियों को निभाती है जैसे आप निभाती है। हाँ उर्मिला, वो तो तुमने सही कहा। सबके जीवन में अपना अपना संघर्ष और अपनी अपनी जिम्मेदारियां होती है जो सबको निभानी ही पड़ती है। सब कुछ ठीक चल रहा होता है। फिर एक रात जब अरविंद ऑफिस से लौटकर घर की तरफ जा रहा होता है, तभी वो फुटपाथ पर उर्मिला को उदास बैठे देखता है। फिर घर पहुंचने के बाद, क्या कहा? उर्मिला सड़क पर उदास बैठी थी? लेकिन ऐसे क्यों भला? अब वो सब मुझे कैसे पता होगा पायल कि उर्मिला वहां पर उस तरह से उदास क्यों बैठी थी। अब तुम दोनों ही कल सुबह उससे पूछ लेना। अरे कल सुबह क्यों, मैं अभी उसे फोन करके पूछ लेती हूँ ना, मुझे उसकी चिंता हो रही है। ओ फो पायल, रात के साढ़े ग्यारह बज चुके हैं और मैंने उसे करीबन सवा दस बजे देखा था और अब तक तो वो घर भी चली गई होगी। बेवजह किसी को भी इतनी रात गए परेशान मत करो। अरे हाँ, मैंने तो समय देखा ही नहीं। ठीक है, मैं उससे कल ही बात करती हूँ। फिर पायल और सुनीता अगली सुबह उर्मिला को पिछली रात के बारे में पूछती है और तभी, क्या मैं और उदास? अरे हाँ, लगता है दादा ने मेरे को कल बस सावंत नगर वाली रोड के फुटपाथ पर देखा होगा। अरे तभी मैंने अपने फोन पर फिल्म देखी थी जिसे देखकर मुझे बहुत रोना आया। फिर खाना खाकर मैं वॉक करने गई थी, लेकिन वहां फुटपाथ पर बैठकर मैं उस फिल्म के ही बारे में सोच रही थी। क्या? हाँ दीदी, बड़ी अजीब है तू तो उर्मिला, कुछ भी करती है। और नहीं तो क्या उर्मिला, दिन भर के कितने काम होते हैं तुझे और उसमें भी तुझे फिल्म देखने का टाइम कैसे मिल जाता है? अब क्या करे दीदी, पूरा दिन तो बस दूसरों के लिए ही टाइम देती रहती है मैं, लेकिन कभी कभार खुद के लिए भी टाइम देना चाहिए ना। हम्म, ये बात तो तूने बिल्कुल सही कही। जी दीदी। खैर चल, आज बहुत सारा काम करना है तुझे, एक एक करके मैं तुझे सब बताती हूँ। ठीक है आंटी। मुझे ऐसे क्यों लग रहा है जैसे उर्मिला कुछ छुपा रही है? वो कहती कुछ और है, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि उसके मन में कुछ और ही बात दबी हुई है। फिर एक रोज हे भगवान, ये इतना धुआं कहाँ से आ रहा है? क्या जल गया मेरे घर पर? बहू, उर्मिला, अरे क्या जल गया रे? फिर सुनीता रसोई की तरफ आती है और देखती है कि धुआं रसोई में से ही आ रहा है। तभी पायल भी वहां पर आती है। ओ नो, ये धुआं तो रसोई में से आ रहा है, कहीं रसोई को आग तो नहीं लग गई ना? फिर वो दोनों देखती है कि सब्जी पूरी तरह से जल चुकी है, लेकिन फिर भी उर्मिला वहीं पर खड़ी है और किसी गहरी सोच में है। अरे बाप रे, उर्मिला, हे उर्मिला। हाँ दीदी, ब- ब- बोलो ना। अरे क्या बोलो, सब्जी देखो पूरी जल गई। क्या सारी सब्जी जल गई? अरे तुम्हें हो क्या गया है उर्मिला, ध्यान कहाँ पर होता है तुम्हारा? धुआं पूरे घर में फैल गया है और फिर भी तुम यहाँ पर चुपचाप खड़ी हो। अरे ऐसी कौन सी गहरी सोच में पड़ी हो तुम जो तेरे नाक में ये जलने की बू तक नहीं आई? अरे वो सर्दी के कारण मेरा नाक बंद हो गया है ना, और मैं तो बस कुछ सोच रही थी, इसीलिए मेरा ध्यान ही नहीं गया। अरे पिछले तीन से चार दिनों से देख रही हूं मैं, कल भी तूने नल खुला ही रख दिया था और घर चली गई। मैं कल बाथरूम में फिसलते फिसलते बची हूँ और उस दिन भी तूने हलवे में चीनी की जगह पर नमक डालकर पूरे हलवे के स्वाद की बैंड बजा दी थी। माफ कर दीजिए दीदी, वो पिछले कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं है ना, इसीलिए मैं ऐसा बर्ताव कर रही है। लेकिन मुझसे जो गलतियां हुई है उनके लिए मैं आप दोनों से हाथ जोड़कर माफी मांगती है, लेकिन आइंदा से मैं ध्यान देकर काम करेगी। अरे हाथ वगैरह मत छोड़ो उर्मिला, हम तो बस यही चाहते हैं कि तुम हर वक्त चौकन्ना रहकर काम करो, ताकि तुम्हारा और हमारा दोनों के वक्त और बाकी चीजों का नुकसान ना हो। अब देखो फिर से तुम्हें पूरी सब्जी बनानी होगी। क्या तुम भी उर्मिला? अरे कोई दिक्कत नहीं दीदी, मैं झट से बना देगी और ऐसी सब्जी बनाएगी कि आप सब चटकारे लेते हुए खाएंगे। फिर उर्मिला सारी सब्जी फिर से बनाती है, लेकिन उर्मिला के अजीब बर्ताव को देखकर सुनीता और पायल काफी परेशान हो जाती है। फिर एक दिन जब पायल का हाफ डे होता है तभी वो काम से जल्दी घर आ जाती है। अरे उर्मिला, मुझे थोड़ा नींबू पानी बनाकर दो ना, बाहर बहुत गर्मी हो रही है। उर्मिला, सुन रही हो ना मेरी बात? अजीब बात है, ये उर्मिला क्या ईयरफोन लगाकर काम कर रही है क्या? और ये माँ जी कहाँ पर है? वो भी कहीं दिखाई नहीं दे रही। फिर पायल उर्मिला को ढूंढने लगती है, लेकिन वो उसे कहीं भी नहीं मिलती। और फिर जब वो अपनी सास के कमरे में जाती है तब उन्हें बहुत तेज बुखार आया होता है। हे भगवान, माँ जी आपको तो बहुत तेज बुखार आया है और ये उर्मिला कहाँ पर है? घर में कहीं भी दिखाई नहीं दे रही और वो आपको हॉस्पिटल क्यों नहीं लेकर गई? पता नहीं बहू, उसे एक फोन आ गया और वो चली गई। क्या? फिर पायल उर्मिला को फोन करती है, लेकिन वो उसका कॉल उठाती ही नहीं, जिसके बाद पायल को बहुत गुस्सा आता है। अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। सुबह सुबह बस शोर शराबा चालू हो जाता है इस घर में, चैन से मुझे कोई सोने भी नहीं देता। अरे दीदी, सुबह के नौ बज रहे हैं और हम सब सात बजे ही उठ जाते हैं। अब आप ही देर से उठती हो तो उसमें आप ही की गलती है। नेहा, तुम्हें नहीं लगता क्या कि तुम कुछ ज्यादा ही बोलने लगी हो? भूलो मत, मैं तुम्हारी ननद हूँ। तभी आरोही की नजर अपने पिता जगजीत के हाथ पर जाती है, जिस पर प्लास्टर लगा होता है। अरे ये क्या पापा, आपके हाथ को क्या हुआ है? अरे दो दिन से इनके हाथ पर प्लास्टर चढ़ा हुआ है और तू अभी ध्यान दे रही है। अरे कैसे ध्यान देगी सुनीता, इसे घूमने फिरने से फुर्सत होगी तब अपने परिवार पर ध्यान देगी ना। हम लोगों से ये दो मिनट के लिए भी बात नहीं करती, इससे क्या ही उम्मीद रखे अब। ये आप क्या कह रहे हैं पापा, मुझे क्या बस घूमने फिरने के ही काम है क्या? मैं ऑफिस के काम से थक जाती हूँ, मेरे दिमाग में सौ चीजें चल रही होती हैं, इसीलिए मैं आप सबको ठीक से वक्त नहीं दे पाती। लेकिन बाहर के लोगों के साथ तो देर रात तक वक्त बिताती है। खैर, सुबह सुबह मुझे कोई बहस नहीं करनी है। दो दिन पहले तेरे पापा गार्डन में पैर फिसल कर गिर गए और उनके हाथ पर सूजन आ गई। क्या? हे भगवान, पापा अब तो आपकी सूजन कम है कि नहीं? हाँ, अभी थोड़ी राहत है। अरे बेटा, जरा हम लोगों के साथ भी बात किया कर, आया कर, पिया कर, अपने बेटे को बाहर घूमने ले जाया कर, उसे तेरी जरूरत है बेटा। आखिर इस तरह तू अपने में ही क्यों रहती है? अरे माँ, आप फिर शुरू हो गई। अरे आप लोग यहाँ पर खाली बैठे हो, इसलिए आप लोगों के पास समय ही समय है, लेकिन मेरे पास ऑफिस में ढेर सारा काम होता है। मुझे पैसे कमाने हैं माँ, और अपना करियर सेट करना है। ये रिश्तेदारी वगैरह मैंने बहुत निभा ली, लेकिन अब मुझे अपने आप पर ध्यान देना है माँ।
इतना कहकर आरोही वहां से चली जाती है। आरोही अपने बेटे समर के साथ मायके में ही रहती है। कुछ समय पहले उसका और उसके ससुराल वालों का खूब झगड़ा हुआ होता है, जिसके बाद उसने अपना घर छोड़ दिया होता है। पता नहीं क्या होगा इस लड़की का। मुझे तो बेचारे समर पर दया आती है। अपने माता पिता की लड़ाई के कारण उसे अपने बचपन में ही ये सब देखना पड़ रहा है। लेकिन इस बेशरम को तो उसके कुछ भी नहीं पड़ी। लेकिन हम अपने नाती को पूरा प्यार देंगे। हाँ सुनीता, तुमने सही कहा। आरोही बस अपनी ही दुनिया में मगन रहती है और उसके बेटे समर को उसके मायके वाले ही संभालते हैं। एक दिन सुनीता को आरोही की सास का फोन आता है। सुनीता जी, आरोही को बोलिए ना कि यहाँ पर वापस आ जाए। अरे कब तक वहां पर गुस्सा होकर बैठेगी वो? हमारा समर के बगैर दिल नहीं लगता। उसके चले जाने से मानो घर की रौनक ही चली गई है। बरखा जी, मैंने और जगजीत जी ने उसे बहुत समझाया है, लेकिन वो हमारी एक नहीं सुनती। बस यही कहती रहती है कि आप लोग अच्छे नहीं हो और आप लोगों के बुरे बर्ताव के कारण वो ना तो खुद वहां पर रहेगी और ना ही अपने बेटे को रखेगी। अरे ऐसा कुछ भी नहीं है सुनीता जी, आपको कभी हमारे व्यवहार से ऐसा लगा क्या? उतने में वहां पर आरोही आती है और वो सुनीता को बात करते हुए देख लेती है और समझ जाती है कि वो फोन उसकी सास का ही है। अरे क्यों परेशान कर रही हो बार बार फोन करके? नहीं आना है मुझे आप लोगों के पास, अब दोबारा यहाँ फोन मत करना। लेकिन बहू, मेरी बात तो सुन ले एक बार। आरोही उनकी कोई बात नहीं सुनती और वो गुस्से में फोन कट कर देती है। आरोही, ये तूने कैसे बात की अपनी सास से? ये कोई तरीका है क्या बात करने का? लेकिन माँ, आप क्यों उठाती हो उस बुढ़िया का फोन? अरे आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि वहां मैंने कितना कुछ सहा है, फिर भी आप लोग मुझे समझौता करके वहां वापस जाने के लिए कह रहे हैं। आप लोगों के लिए मैं और मेरा बेटा बोझ बन गए हैं क्या? अगर है तो बताओ मुझे। अरे नहीं बेटा, ऐसा कुछ भी नहीं है, पर वो लोग खुद से अगर तुझे और समर को बुला रहे हैं तो तुझे भी उन्हें एक मौका देना चाहिए अपनी गलती सुधारने का। मेरा मतलब ये है कि समर को इस उम्र में अपने परिवार से अलग रखना, ये बात सही नहीं है बेटा। नहीं माँ, मैं उन घटिया लोगों को कोई मौका नहीं देने वाली और मेरा समर बेटा मेरे पास ही रहेगा, उसे मुझसे कोई अलग नहीं कर सकता।
अब मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, बाय माँ। फिर आरोही वहां से चली जाती है। भगवान जी, ये सब मुझे इस उम्र में क्या देखना पड़ रहा है। मेरी बेटी का संसार उजड़ रहा है, कृपा करके इसके जीवन में फिर से खुशियां भर दो। मुझसे तो ये सब देखा ही नहीं जा रहा। क्या सच है क्या झूठ है ये तो आप ही जानते हो, बस सब कुछ ठीक कर दो। ऐसे ही एक रोज, मम्मा मम्मा, इस शनिवार को स्कूल में पेरेंट टीचर की मीटिंग है, सबके मम्मा पापा आएंगे। पापा तो शायद नहीं आ पाएंगे, लेकिन आप तो आओगी ना? नहीं समर, मैं इस शनिवार को अपनी सहेलियों के साथ दो दिन के लिए घूमने जा रही हूँ, इसलिए मैं वहां पर नहीं आ पाऊंगी। लेकिन मम्मा। अरे क्या लेकिन मम्मा, तुम्हारी मीटिंग में मामा मामी आएंगे, तुम उनके साथ चले जाना। नेहा रमन, तुम इसके स्कूल में चले जाना। लेकिन दीदी, समर की इच्छा है कि आप उसके साथ जाओ। हर किसी के माता पिता आते हैं, उसे भी तो इच्छा होती होगी ना कि आप वहां पर आओ। हर बार मैं और रमन ही जाते हैं। देखो नेहा, तुम्हें जितना कहा जाता है उतना ही क्यों नहीं करती तुम? बस दादी अम्मा बनकर ज्ञान के मोती बटोरना शुरू कर देती हूँ। आरोही की बातों से समर उदास हो जाता है। फिर आरोही के जाने के बाद, मामी मुझे बहुत बुरा लग रहा है, मम्मा मुझसे अब इतना प्यार नहीं करती और वो मुझे पापा से मिलने भी नहीं देती। मुझे दादा दादी की भी बहुत याद आती है मामी। मैं समझ सकती हूँ बेटा, लेकिन तुम उदास मत हो, मामी है ना। चलो आज हम दोनों साथ में थिएटर जाएंगे। वो तुम्हारे पसंदीदा कार्टून कैरेक्टर की नई फिल्म आई है ना, वो देखेंगे हम। नहीं मामी, मुझे नहीं देखनी कोई फिल्म विल्म। इतना कहकर समर अपने कमरे में चला जाता है। पता नहीं क्यों, लेकिन मुझे दीदी के ससुराल वालों में कोई खोट नजर नहीं आती। दीदी के बर्ताव को देखकर मुझे तो वही गलत लगती है, और अगर ससुराल वालों में कोई खोट होती तो समर उनकी बुराई भी करता। वो छोटा बच्चा जरूर है, लेकिन काफी समझदार हो चुका है। नेहा को समर के लिए बहुत बुरा लगता है। फिर एक दिन जब आरोही की छुट्टी होती है, तभी नेहा की तबीयत काफी खराब हो जाती है। अरे आरोही बेटा, आज ना बहू की तबीयत बहुत खराब है, इसलिए आज के काम तू ही कर दे। वैसे भी आज तेरा छुट्टी का दिन है ना, सारे ना सही, लेकिन जो जरूरी काम है बस वही कर दे बेटा। अरे नहीं माँ, मुझे क्या किसी पागल कुत्ते ने काट लिया है क्या? ना बाबा ना, मैं कोई काम धाम नहीं करने वाली। हफ्ते भर वहां ऑफिस जाकर काम करो और अब यहाँ घर में भी काम करो। नहीं नहीं, मुझसे ये काम वाम नहीं होगा माँ। लेकिन बेटा, अगर तू नहीं करेगी तो फिर कौन करेगा?
मेरे भी कमर में बहुत दर्द है, इसीलिए मुझसे ज्यादा देर तक खड़ा नहीं रहा जाता। अरे माँ, नेहा बस नखरे कर रही है, हफ्ते भर तक तो वो एकदम ठीक थी, फिर मेरी छुट्टी के दिन ही वो बीमार कैसे पड़ गई? फालतू की नौटंकी है बस, और कुछ नहीं। तभी वहां पर रमन आता है। अरे नहीं दीदी, नेहा की तबीयत सच में खराब है, आप उसके लिए ऐसा मत बोलिए। रमन, छोटा है तो छोटा ही रहे, ज्यादा हद पार करने की कोई जरूरत नहीं है। अरे दिन रात एक करके मैं बाहर काम करके घर में पैसे देती हूँ, नेहा क्या करती है? अब उससे घर के भी काम नहीं हो पा रहे क्या? और क्या फायदा मेरा मायके में रहकर? आप सब में और मेरे ससुराल वालों में कोई फर्क नहीं है। दीदी, आप पैसों की बात ना ही करो तो बेहतर है, क्योंकि जितने पैसे आप देती हो ना, उसमें घर का आधा खर्चा भी नहीं निकलता। आपके पीछे नेहा ही सारे काम करती है, यहाँ तक कि समर को भी वही संभालती है। आपको तो बस ऑफिस का ही काम करना आता है, बाकी कुछ नहीं आता। देख रही हो ना माँ, समझा दो अपने बेटे को, वरना मैं एक लाफा दे दूंगी इसे। बीवी की बहुत साइड लेने लगा है ये। अरे इतना भी उसे सर पर मत चढ़ा, वरना एक दिन तुझ पर ही भारी पड़ेगी वो। और आइंदा से मेरे साथ ये बदतमीजी करने से पहले सौ बार सोच लेना, क्योंकि अगली बार मैं ये सब सुनकर नहीं लूंगी। आरोही के इस बर्ताव से सभी घर वाले काफी गुस्सा होने लगते हैं। वो बस अपने पैसों का ही घमंड दिखाती रहती है और हर किसी के साथ बस बुरी तरह ही पेश आती है। फिर एक रोज जब आरोही अपने ऑफिस के कलीग के साथ कैफे में बैठकर कॉफी पी रही होती है, तभी वहां पर विराट भी आता है। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो आरोही, और तुम्हें शर्म नहीं आती क्या? शादीशुदा होने के बाद भी तुम किसी गैर मर्द के साथ कैफे में बैठकर गप्पे लड़ा रही हो। विराट, तुमने अपनी अकल बेच दी है क्या? जगह देखकर बात करो मुझसे। अरे जब मैं तुम्हारे साथ थी तभी तो तुम्हें तुम्हारी बीवी कभी नहीं दिखी, और अब जब मैं दूर हो चुकी हूँ तो अब तुम्हें मेरी याद क्यों आ रही है? देखो आरोही, मैंने तुम्हें कभी अपने आप से दूर किया ही नहीं है। तुम ही समर के साथ घर छोड़कर चली गई और सारी गलती भी तुम्हारी ही थी, मेरी नहीं। और उसके बाद भी मैं और मम्मी पापा तुम्हें इतना समझा रहे हैं, बुला रहे हैं वापस, फिर भी तुम अपनी अकड़ ही दिखा रही हो। दिखाऊंगी मैं और दिखाऊंगी, क्योंकि तुम और तुम्हारे मम्मी पापा उसी लायक हो। अब आज के लिए बहुत हो गया, मैं जा रही हूँ। इतना कहकर आरोही वहां से निकल जाती है। फिर अगले दिन जब वो ऑफिस से घर लौटती है, तभी वहां पर विराट को देखकर वो हैरान रह जाती है। समर बेटा, ये देखो, मैंने तुम्हारे लिए यह क्रिकेट सेट लाया है। तुम्हें बहुत दिनों से चाहिए था ना? तुम्हारे मामा मामी ने बताया कि तुमने बहुत अच्छे नंबर्स लाए हैं एग्जाम में। बहुत खूब बेटा, ऐसी ही तरक्की करो। शुक्रिया पापा, मैंने आपको बहुत याद किया। मैंने भी बेटा। विराट, क्यों आए हो तुम यहाँ पर? और आप लोगों ने इसे घर के अंदर कैसे आने दिया? आरोही, ये किस तरह से बात कर रही है तू? समर है तेरे सामने, इसके बारे में तो कुछ सोच ले। समर बेटा, अपने कमरे में जा। पर मम्मा, मुझे पापा के साथ बात करनी है। मैंने कहा ना अपने कमरे में जाओ, सुनाई नहीं दिया क्या तुम्हें? ओ, ओके मम्मा। समर डर कर अंदर चला जाता है। अरे मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि मैं तुम्हारे पास नहीं आने वाली हूँ और ना ही मेरा बेटा आने वाला है, इसीलिए तुम अभी के अभी यहाँ से दफा हो जाओ। और खबरदार जो मेरे बेटे को फिर से मिलने आए तो। देखो आरोही, समर मेरा भी बेटा है और उससे मिलने के लिए मुझे किसी की इजाजत लेने की कोई जरूरत नहीं है, समझ गई ना? ये मेरा ससुराल है और यहाँ पर मेरे सास ससुर रहते हैं। तुम्हें रिश्तों की इज्जत करना नहीं आता, लेकिन मुझे अच्छी तरह से आता है। अरे बंद करो अपनी ये बकवास। अगर तुम रिश्तों की इज्जत करना जानते ना तो आज मैं और समर यहाँ होते ही नहीं। आ रही बेटा, जाने दो ना अब, क्यों खामखा बहस कर रही हो? अपने बच्चे के लिए गुस्से को थूक दे बेटा। और ऐसी क्या बात हुई है जो तू अपने ससुराल वालों से इतनी नफरत करती है? हाँ बेटा, चली जाना वापस ससुराल। अपनी घर गृहस्थी को ऐसे मत उजाड़ बेटा। आप दोनों को क्या लगता है माँ पापा कि मुझे ये सब करते हुए बहुत खुशी हो रही है? नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे ये सब करना पड़ेगा क्योंकि वो घर मेरा है ही नहीं, वो लोग मेरे अपने नहीं हैं। देखो विराट, चले जाओ यहाँ से। पहले ही तुमने मुझे बहुत दुख दिया है, अब और दुख मत दो मुझे। ठीक है आरोही, अभी के लिए तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन अपने बेटे से मिलने वापस जरूर आऊंगा और इसके लिए तुम मुझे नहीं रोक सकती। इतना कहकर विराट वहां से चला जाता है। आगे की कहानी देखने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
नालिनी और विजय काफी अमीर होते हैं। दो बेटे होने के बाद भी उन्हें अब एक बेटी पैदा होती है, जिस कारण वो दोनों बहुत खुश होते हैं। नालिनी जी, विजय जी, आप दोनों को इस संतान से बहुत बड़ा खतरा है। क्या?
क्या?
लेकिन पंडित जी, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? हाँ पंडित जी, आखिर ऐसी कौन सी वजह है? अब इसमें मैं भी क्या कर सकता हूँ? इस लड़की के कुंडली में ही दोष है। हे भगवान जी! और इस दोष के अनुसार अगर ये लड़की आप लोगों के साथ रही तो इसकी जान को खतरा हो सकता है। क्या? ये आप क्या कह रहे हैं पंडित जी? मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ। जब तक आपकी बेटी पूरे 21 साल की नहीं हो जाती तब तक आपको इसे हमारे गुरुजी के आश्रम में भेजना होगा, और जब ये 21 साल की हो जाएगी उसके बाद ही आपके पास वापस चली आएगी। नहीं नहीं, मेरी बेटी मुझसे दूर हो जाएगी। देखिए नालिनी जी, आपकी बेटी और आपकी भलाई के लिए ये त्याग तो आपको करना ही होगा, पर हम अपनी बेटी से मिलने तो आ सकते हैं ना, और उससे बातचीत भी कर सकते हैं। नहीं विजय जी, इसके इस दोष के कारण इसके परिवार वालों की इस पर छाया भी नहीं पड़नी चाहिए, और तो और आवाज भी नहीं सुननी चाहिए। अब क्या करें, दोषी इतना भयानक है। आप आर्थिक मदद कर सकते हैं, आपको इसके बारे में जानकारी भी दी जाएगी, लेकिन आपको इससे दूरी बनाए रखनी होगी। पंडित जी की बातें सुनकर नालिनी और विजय बहुत दुखी हो जाते हैं, लेकिन उन्हें ना चाहते हुए भी अपनी बेटी को गुरुजी के आश्रम में भेजना ही पड़ता है। 21 साल बाद अब नालिनी के दोनों बेटों की शादी हो चुकी थी। छोटे बेटे अनुज की शादी स्वाति से और बड़े बेटे माधव की शादी वर्षा से। एक दिन अचानक से विजय को एक मैसेज आता है। अरे ये क्या, ये तो किसी अननोन नंबर से मैसेज आया है और ऊपर गुरु मोहनदास जी के आश्रम का नाम लिखा है। दिखाइए तो। अरे यहाँ पे तो किसी लड़की की भी तस्वीर है और लिखा है कि ये हमारी बेटी है जिसका नाम गुरुजी ने सुहानी रखा है। अरे वाह! और इसमें ये भी लिखा है कि वो हमारे पास आती ही होगी, वो भी किसी भी समय। क्या? इसका मतलब हमारी चुटकी आ रही है? हाँ माधव बेटा, क्योंकि अभी 21 साल पूरे हो चुके हैं। अरे वाह पापा, इस मौके पर तो पूरा घर फूलों से सजाना चाहिए। स्वाति वर्षा भाभी, जाइए बढ़िया से पकवान बनाइए, हमारी चुटकी जो आ रही है। हाँ अनुज जी, देवर जी, हम जरूर बनाएंगे। माँ देखो तो कितनी सुंदर दिखती है हमारी चुटकी। हाँ बेटा, तुमने बिल्कुल सही कहा। इतने सालों तक उसके दोष के कारण हमें सुहानी का चेहरा भी देखने नहीं दिया, लेकिन अब इस चेहरे को देखकर मेरा मन तो प्रसन्न हो गया। सच में माँ, ये खबर सुनकर तो मुझे ऐसा लग रहा है मानो घर में आज दिवाली है। घर के सभी लोग बहुत खुश होते हैं और थोड़ी ही देर में सुहानी घर पर दस्तक देती है और उसके साथ आश्रम से एक ब्राह्मण भी आते हैं। अब आपकी बेटी के जीवन का वो दोष मिट चुका है और अब ये आपके साथ रह सकती है। ये मेरा परिवार है। हाँ मेरी बच्ची, आजा। बिटिया आजा मेरी लाडो। सुहानी सबको मिलकर रो पड़ती है और सभी लोग खुशी के आंसू बहाते हैं। इतने सालों बाद आने के कारण उसे खूब लाड़ प्यार किया जाता है। ये ले बिटिया, ये मटर कचौरी है, खा ले इसे। वाह माँ, ये कचौरी तो बहुत ही स्वादिष्ट है, सच में मजा ही आ गया। तो सुहानी, आश्रम से यहाँ पर आकर कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा भाभी, मैं हमेशा अपने परिवार से मिलना चाहती थी लेकिन कभी मिल नहीं पाई, लेकिन आज आप सबसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। वैसे इतने सालों तक आश्रम में रहने के बाद मेरा वहाँ पर भी एक बहुत अच्छा परिवार बना है, इसीलिए गुरुजी और बाकी लोगों से मिलने के लिए मैं वहाँ पर जाया करूँगी। बहुत खूब सुहानी, और बेटी तेरे आने से घर में रौनक आ गई है। सभी खूब बातचीत करते हैं। फिर बाद में कमरे को चुनते समय सुहानी को स्वाति और अनुज का कमरा बहुत पसंद आता है। अरे वाह, ये तो बहुत ही सुंदर कमरा है और कितना बड़ा भी है। मैं इसी कमरे में रहूंगी। यहाँ पर एसी, मिनी फ्रिज, बड़ी बड़ी अलमारियां और आईने, सब कुछ है यहाँ पर। पर सुहानी, तुम यहाँ पर नहीं रह सकती क्योंकि ये मेरा और तुम्हारे भाई का कमरा है। नहीं स्वाति भाभी, मैं रहूंगी तो इसी कमरे में रहूंगी। आप और अनुज भैया मेरे बनाए हुए कमरे में चले जाओ। पर सुहानी, अब ये दोनों एकदम से अपना कमरा कैसे बदल सकते हैं? तुम्हारे लिए बनाया कमरा इससे भी बहुत ज्यादा बड़ा है और बहुत सुंदर है, मेरा विश्वास करो। लेकिन वर्षा भाभी, ये दोनों मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते क्या? मैं यहाँ पर इतने सालों बाद आई हूँ और मुझे यही कमरा पसंद आया है। पर सुहानी, मेरी बात भी समझने की कोशिश करो ना। ठीक है स्वाति भाभी, आपको मेरी कोई कदर ही नहीं है, जाने दीजिए, रहिए आप इसी कमरे में। सुहानी रूठ कर वहां से चली जाती है और उसके बाद वो अपना कंबल लेकर बाहर आंगन में सो जाती है, जहां उसे बहुत ठंड लगती है और उसे आंगन में देखकर नालिनी और विजय चौंक जाते हैं। अरे सुहानी बिटिया, तू यहाँ पर क्यों सो रही है? अरे इतना बड़ा बंगला है, उसके बाद भी तू यहाँ पर क्या कर रही है? बेटा, अब तो आश्रम में नहीं बल्कि अपने आलीशान बंगले में रह रही है और ये पूरा बंगला तेरा ही है लाडो, तो फिर तू यहाँ पर क्यों सो रही है? नहीं माँ पापा, ये अगर मेरा बंगला होता तो स्वाति भाभी और वर्षा भाभी मेरे साथ ऐसा बर्ताव कभी नहीं करते। मतलब क्या किया उन दोनों ने? फिर सुहानी बड़ा चढ़ाकर सारी बातें बताती है और उसकी बातें सुनकर नालिनी और विजय बहुत गुस्सा हो जाते हैं और फिर वो दोनों अपनी बहुओं को खूब डांटते हैं। अरे इतनी बुरी कैसे हो सकती हो तुम दोनों? ये तुम्हारी ननद है, इस घर की बेटी है और पूरे 21 साल बाद आश्रम से खुद के घर में आई है और उसके बावजूद भी तुम इसके साथ ऐसा व्यवहार कर रही हो। लेकिन पापा जी, हम तो बस बस स्वाति, मुझे और कुछ नहीं सुनना है। अरे बस एक कमरा ही मांगा है ना इसने, थोड़ी ना तुमसे तुम्हारे जेवर या पैसे मांग लिए। बच्ची है वो, इतने सालों से आश्रम में रही है और अब जो उसे पसंद आएगा वो देना तुम्हारा फर्ज है, समझी कि नहीं? ठीक है माँ जी, हम माफी चाहते हैं। आइंदा से अगर हमारी बेटी को दुखी किया तो देख लेना, हमसे बुरा और कोई नहीं होगा। इसकी हर एक छोटी से छोटी खुशी का ख्याल रखना। जा बेटा, तू हॉल में जाकर टीवी देख, तब तक मैं नौकरों से कहकर स्वाति और अनुज का कमरा खाली करवाता हूँ और तेरा सामान वहीं पर शिफ्ट करवाता हूँ। ठीक है पापा। अब सुहानी अनुज और स्वाति के कमरे में ही रहने लगती है। वही उन दोनों को ना चाहते हुए भी सुहानी के लिए बनाए गए कमरे में शिफ्ट होना पड़ता है। हमारा पुराना कमरा ही सही था, मुझे अब इस नए कमरे में एडजस्ट होने में बहुत टाइम लगेगा। ये वाला कमरा तो हमारे कमरे से भी बहुत बड़ा है, लेकिन फिर भी उस कमरे में हमारी कितनी यादें थी। अब क्या कर सकते हैं स्वाति, चुटकी की खुशी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। वो इतने सालों बाद जो आई है यहाँ पर, और इसीलिए हमारा भी ये फर्ज बनता है कि अब उसे दुनिया की सारी खुशियां मिलनी ही चाहिए। हाँ अनुज, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। जाने दो, सुहानी की खुशी में ही हमारी खुशी है। कोई बात नहीं। अब सभी घर वाले सुहानी की हर फरमाइश को पूरी करने में जुट जाते हैं। रोज उसकी पसंद का ही खाना बनता है और वो अपने परिवार के साथ जगह जगह पर घूमने भी जाती है। फिर एक रोज, माँ मुझे भी वैसे कपड़े पहनने हैं जैसे वो पड़ोस की काकी की बेटी ने पहने थे, और मुझे भी एक बढ़िया सा स्क्रीन टच वाला महंगा फोन चाहिए। माफ करना माँ, अगर मैं कुछ ज्यादा मांग रही हूँ तो, लेकिन मैं उस सब का इस्तेमाल गलत नहीं बल्कि अच्छे काम के लिए ही करूँगी। क्यों नहीं बेटा, जरूर। तू आज अपनी दोनों भाभियों के साथ शॉपिंग करने जा और तेरा जो मन है वो सब ले ले। हाँ बिटिया, ठीक है माँ पापा, मैं अभी तैयार होकर आती हूँ। स्वाति भाभी, वर्षा भाभी, आप दोनों भी जल्दी से तैयार हो जाइए। ठीक है सुहानी। हाँ सुहानी, हम अभी आते हैं। फिर कुछ ही देर में वो तीनों शॉपिंग करने निकल जाते हैं और सुहानी पूरे एक ही दिन में सत्तर हजार का बिल बना देती है। वो बहुत महंगे कपड़े और महंगा फोन लेती है और उसका बिल देखकर स्वाति और वर्षा बहुत हैरान रह जाती है। हे भगवान, अगर एक दिन में मैंने इतना बिल बना लिया तो माँ जी और पापा जी मुझे सौ गालियां देंगे, और नहीं तो क्या। वैसे तो ये लोग कितने अमीर हैं, लेकिन दिल के कितने कंजूस हैं, लेकिन अपनी बेटी के लिए बराबर पैसा उड़ा रहे हैं। घर की बहू के लिए तो इन्होंने कभी कुछ नहीं किया। हम्म, छोड़ना स्वाति, अब क्या ही कर सकते हैं। सुहानी इतने सालों बाद आई है, जाने दे, ये नया नया सब कुछ ऐसा ही रहता है। हाँ वो तो है। फिर एक दिन अचानक से सुहानी को हल्का सा बुखार आता है। तभी वो पूरे घर को सर पर उठा लेती है। माँ पापा, मुझे तो बहुत अजीब सा लग रहा है, काफी कमजोरी भी आ गई है, मैं ठीक तो हो जाऊंगी ना? हाँ बेटा, तू बिल्कुल ठीक हो जाएगी। डॉक्टर ने भी कहा है कि यह हल्का सा बुखार है और मौसम के बदलाव के कारण ये सब तो होता ही रहता है। ठीक है पापा, देखो ना सर्दी भी कितनी हो गई है मुझे। एक काम करो स्वाति भाभी, आप ना मेरे लिए छोले भटूरे बना दो, और हाँ टमाटर का गर्मा गर्म सूप भी बना देना। लेकिन सुहानी, तुम बीमार हो और ऐसे में छोले भटूरे? हाँ बेटा, तुझे इस हालत में ये सब नहीं खाना चाहिए। नहीं माँ, मुझे छोले भटूरे ही खाने हैं। बीमारी में जो भी मन करता है वो खाना चाहिए। पर बिटिया, छोले भटूरे में कितना मसाला होता है और भटूरे तो काफी ऑयली भी होते हैं। मुझे कुछ नहीं पता पापा, अगर मुझे छोले भटूरे नहीं मिले तो मैं दवाइयाँ भी नहीं खाऊंगी। अच्छा बाबा ठीक है, शांत हो जाओ तुम। और स्वाति बहू, चुटकी के लिए छोले भटूरे बनाओ। इतना ही नहीं वर्षा भाभी, आप मेरे लिए खीर बनाइए। जब मैं यहाँ पर आई थी तब आपने बहुत अच्छी खीर बनाई थी। खीर के साथ साथ गुलाब जामुन भी बनाना, वो भी काजू मिलाकर। ठीक है सुहानी, अभी बना देती हूँ। सुहानी बिटिया, अब तू आराम कर, जब सारा खाना बन जाएगा तब मैं तुझे उठा दूंगी। नहीं माँ, अभी मैं पिक्चर देखूंगी। मुझे सलमान खान की फिल्में बहुत पसंद है। और पापा, आप अनुज भैया और माधव भैया से कहिए ना कि वो मुझे विदेश घुमा लाए, वो भी स्विट्जरलैंड। हम अगले महीने ही जाएंगे। आप उन्हें बताओगे ना पापा? लेकिन बिटिया, तू अभी ठीक तो हो जा, फिर उसके बाद देखते हैं। हाँ मैं ठीक हो जाऊंगी माँ, बस आप दोनों भैया से कह दीजिए कि वो मुझे लेकर जाए। ठीक है बिटिया, मैं उन्हें कह दूंगी, तू फिक्र मत कर और अब पहले आराम कर और जल्दी से ठीक हो जा। सुहानी की यह बढ़ती नौटंकी देखकर स्वाति और वर्षा धीरे धीरे परेशान होने लगती है। अरे इसने तो हमारी नाक में दम करके रखा है, अभी इसे आए पूरे दस दिन भी नहीं हुए, लेकिन ये तो हमारा सरदर्द बन चुकी है। तुमने बिल्कुल सही कहा स्वाति। अरे सुहानी की हरकतों को और उसके चाल चलन को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि वो किसी आश्रम से लौट कर आई है। लगता है आश्रम में रहकर उसने कुछ अच्छा नहीं सीखा, इसीलिए इतनी बेअकल है। हाँ भाभी, और अपने ऊपर भी रहता है कि अच्छी जगह में रहकर खुद के अंदर अच्छे संस्कार डालना, खुद को अच्छी सीख देना। लेकिन सुहानी को देखकर तो ऐसा लगता है कि वो आश्रम में बस रहने के लिए ही रह रही थी, वहां से तो इसने कुछ भी नहीं सीखा है। वही तो स्वाति, अरे हल्के से बुखार में भी इतनी नौटंकी कौन करता है भला। माना कि ये घर की छोटी बेटी है, लेकिन इतना नाटक तो कोई नहीं करता। फिर रात में जब वर्षा को नींद नहीं आती तब वो टेरेस पर चली जाती है। तभी अचानक से उसकी नजर नीचे जाती है, जहां पर वो देखती है कि सुहानी बंगले के पीछे के गेट की तरफ जा रही है। ये क्या, ये सुहानी इतनी रात गए बंगले के गेट के पीछे क्या कर रही है? तभी वहां पर बाइक पर सवार एक आदमी आता है और वर्षा ये देखकर चकित रह जाती है। कौन है ये आदमी और इतनी रात गए यहाँ पर क्या कर रहा है?
अब कहानी में आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।